नमस्कार, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का हमारा विषय है, अगर आप सपने में हाथी को पीछा करते हुए देखते हैं तो ये सपना आपके लिए अच्छा होगा या फिर बुरा होगा। इस सपने के बाद आपके जीवन में आखिर क्या परिवर्तन होगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। लेकिन सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, सपने में अगर हाथी आपका पीछा करता है तो ये सपना आपके लिए ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। ये सपना आपको संकेत दे रहा कि आपके जीवन में परेशानियां आने वाली है, आपका काम बनते बनते बिगड़ जाएगा, कामकाज के क्षेत्र में आपको नुकसान का सामना करना होगा, परेशानी का सामना करना होगा। जिस काम से आपको बहुत ज़्यादा उम्मीदें होंगी आपका वो काम भी रुक जाएगा और कामकाज के क्षेत्र में आपको नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाएगा। आप में से जो भी लोग कहीं भी नौकरी करते होंगे, जॉब करते होंगे, तो इस सपने के बाद नौकरी के क्षेत्र में भी आपको परेशानी का सामना करना होगा। नौकरी के क्षेत्र में आपको जो टास्क दिया जाएगा, जो काम दिया जाएगा, उस काम को आप सही तरीके से पूरा नहीं कर पाएंगे और इस कारण से कामकाज के क्षेत्र में जो आपके विरोधी होंगे वो आपको परेशान करने का प्रयास बहुत ज़्यादा करेंगे। तो इस सपने के बाद आप लापरवाही बिल्कुल भी मत कीजिएगा। मित्रों, इस सपने के बाद अगर आपके आर्थिक जीवन की ओर देखा जाए, पैसों की बात करें तो पैसों के मामलों में भी आपको परेशानी का सामना करना होगा। इस सपने के बाद अगर किसी भी व्यक्ति के साथ में आप पैसों का लेन देन करते हैं तो पैसों का लेन देन आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। लेन देन के बाद आपको नुकसान का सामना करना होगा या फिर आपका पैसा फंस जाएगा और आप आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएंगे। तो आप ऐसा कोई भी काम ना करें जो कि आपके लिए ज़्यादा अच्छा नहीं हो। मित्रों, इस सपने के बाद आपका पारिवारिक जीवन भी ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। घर का माहौल सौहार्दपूर्ण नहीं होगा, घर के लोग आपस में मिलजुल कर नहीं रहेंगे और आपके घर परिवार में परेशानी बनी रहेगी। घर की शांति भंग हो जाएगी, घर के लोग एक दूसरे का सम्मान नहीं करेंगे, एक दूसरे की बातों को नहीं समझेंगे और ऐसे वक्त में परिवार में परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो जहाँ तक संभव हो अपने घर के माहौल को आपको अच्छा बनाने का प्रयास हर हाल में अवश्य करना चाहिए। मित्रों, आप में से जो भी लोग माता-पिता बने हुए हैं तो इस सपने के बाद संतान पक्ष के दृष्टिकोण से भी आपका समय ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। आपके संतान का स्वास्थ्य बिगड़ जाएगा। आपके संतान अगर पढ़ाई करते हैं तो पढ़ाई में उनका मन नहीं लगेगा। अगर वो कहीं कोई कारोबार करते हैं तो कारोबार के क्षेत्र में भी उनको परेशानी का सामना करना होगा। इस सपने के बाद अगर आपके संतान दाम्पत्य जीवन में है तो दाम्पत्य जीवन में भी उनको परेशानी का सामना करना होगा और उनके आपसी जीवन में परेशानी, तनाव, मनमुटाव हो जाएगा जो कि उनको मानसिक रूप से अशांत कर देगा। तो इस सपने के बाद आपके परिवार में परेशानी आ सकती है।
मित्रों, इस सपने को देखने के बाद आपको महादेव की पूजा अवश्य करनी चाहिए ताकि आपके जीवन में समस्याएं कम आ सके और आपको परेशानी का सामना भी कम से कम करना पड़े। मित्रों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। साथ में ASTRO MANDIR को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।